अब मैं आपके साथ गाइस डिस्कस करता हूं कुछ कॉमन Interview Questions जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं और उनका आपको कैसे आंसर करना है। आपने इस पूरे कोर्स में अच्छी तरह हर चीज को प्रैक्टिकली अपने हाथ से कर लिया है, ये क्वेश्चंस आपको इजीली आते हैं, फिर भी आपके लिए मैंने ये हैंडबुक रेडी करी है which is only of 15-16 pages. ये 15-16 पेज आप interview से पहले पढ़ के जाओ और इसमें आपके most important questions to be asked in the interview वो सारे यहाँ पे कवर्ड हैं। मैं क्विकली आपके साथ 10 मिनट में डिस्कस कर रहा हूँ और इसको आप आराम से रेफर करो। This is the gift from my side, मैंने पूरी आपके लिए कंपाइल करी है, आप इसको रेफर करो, इंटरव्यूज के लिए डाउनलोड करो और आराम से इसको पढ़ के जाओ, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली है। एक एक करके मैं आपके साथ ये सारे क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ। 30 क्वेश्चन में 30 most important question to be asked in the interviews, इसको आप आराम से यहाँ पे देख सकते हो। हाँ जी गाइस, तो सबसे पहले है आपका पहला सवाल जो पूछा जाएगा sir, meaning and purpose of audit. तो भाई आप सबको पता है, मीनिंग तो आपको रटा हुआ है पूरा कि भाई इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का audit होता है, लेकिन पर्पस मैंने आपको बताया था, कोई भी प्रैक्टिकली पूछेगा that purpose is to make the numbers reliable, to enhance the degree of the users, degree of confidence of the users, to make the numbers reliable. ये आपको सबको बता के आना है। इसके बाद सर हमने audit असर्शंस की बात करी है। आपको पता है कि बैलेंस शीट के audit असर्शंस अलग होते हैं, बैलेंस शीट एरियाज के अलग होते हैं और प्रॉफिट एंड लॉस एरियाज के अलग होते हैं। यानी कि इनकम एंड एक्सपेंसेस के आपके जो असर्शन होने वाले हैं वो है occurrence, accuracy, completeness, classification, cut off. और जो आपके बैलेंस शीट एरियाज के यानी कि एसेट्स और लायबिलिटीज के असर्शन होने वाले हैं, they are existence, valuation, rights and obligation, completeness, presentation and disclosure. अभी तक तो आपके टिप्स पे आ गए होंगे और आपको पता है कि हर असर्शन को हमको चेक कैसे करना है इन एवरी एरिया, चाहे वो प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट हो, चाहे आपका कैश एंड बैंक बैलेंस हो। और वो भी मैंने आपके लिए यहाँ पर पूरा लिख के दे दिया है ताकि आप फटाफट रिकॉल कर पाओ और इंटरव्यूज में जा पाओ। इसके बाद सर आप प्लान कैसे करते हो audit को, वो भी मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख के दे दिया है कि सर 3 स्टेजेस में प्लानिंग होती है audit की। Number 1 being preliminary engagement activities, जिसमें you are going to prepare an engagement acceptance decision checklist. ये भी मैंने आपके लिए निकाल के दे दी है इन एनेक्सर 1 की ये कैसी दिखती है, तो इसको रेफर कर सकते हो इन द एनेक्सर्स की कैसी ये डिसीजन चेकलिस्ट, कंटिन्यूएशन चेकलिस्ट होती है और कैसे आप based on the risk assessment ये क्रिएट करते हो। इसके बाद सर आप बनाते हो independence confirmation and confidentiality undertakings कि भाई आप ये जो audit करने वाले हो इसके लिए you are independent, आपका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है, आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है और आप पूरी कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करोगे। इससे रिलेटेड आप डॉक्यूमेंटेशन करते हो जो मैंने आपको एनेक्सर 2 में दी है कि किस टाइप का आप वर्क पेपर यहाँ पे क्रिएट करते हो। इसके बाद सर आपका एंगेजमेंट एक्टिविटीज में ही आप नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भेजते हो प्रीवियस ऑडिटर को और उससे पूछते हो कि भाई कोई दिक्कत तो नहीं है, क्या मैं ये असाइनमेंट एक्सेप्ट कर सकता हूँ, और उसके एनओसी के आने के बाद आप यहाँ पे एक्सेप्टेंस देते हो और एंगेजमेंट लेटर जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया था वो यहाँ पे आप साइन करते हो। This is stage number one जहाँ पे आप प्रिलिमिनरी एंगेजमेंट एक्टिविटीज करते हो और एंड में एंगेजमेंट लेटर साइन करते हो at the stage number one. Then फिर आप audit की स्ट्रैटेजी बनाते हो at stage number two, overall audit strategy, जिसमें आता है आपका you prepare a team mobilisation sheet कि भाई टीम मेंबर्स क्या क्या काम करेंगे, कितने दिन उसमें लगाएंगे, वो आप बजट करोगे, बजट उसका प्लान करोगे और उसके हिसाब से अपनी टीम को डिप्लॉय करोगे। तो this is the most important part in audit strategy की भी आपको टीम को डिप्लॉय किस तरीके से करना है, कौन से एरियाज में आपको रिस्क लगता है और उसके हिसाब से आप पूरी टीम को वहां पे लगा के चलोगे। Then इसके बाद सर आप मटीरियलिटी कंप्यूट करोगे, इसका भी मैंने आपको एनेक्सर दे दिया, लेकिन आपको मटीरियलिटी अब अच्छी तरह कंप्यूट करने आती है, इस वर्क पेपर की आपको जरूरत नहीं है, आपके पास अपना वर्क पेपर है, फिर भी मैंने आपको एनेक्सर में ये वर्क पेपर दे दिया है। Then इसके बाद सर आप अंडरस्टैंड करोगे क्लाइंट के एनवायरनमेंट को, जो कि हमने समझा था कि भाई कैसे we understand the client environment, कि भाई क्लाइंट में काम क्या होता है, किस तरीके से काम होता है, क्लाइंट का बिजनेस क्या है, क्या वहां पे प्रोसेसेस हैं, वो आप यहाँ पे अंडरस्टैंड करने का ट्राई करोगे और उसकी डॉक्यूमेंटेशन करोगे। डॉक्यूमेंटेशन का सैंपल मैंने आपको दे दिया है इन एनेक्सर सिक्स। तो ये आपकी audit स्ट्रैटेजी हो गई, किस तरीके से audit आप करने वाले हो, टीम को डिप्लॉय करने वाले हो, क्लाइंट को समझ के, उसका रिस्क समझ के हर एरिया का आप यहाँ पे काम करने वाले हो अपना audit का। Then sir most important stage number three, जहां पे आप पूरा audit प्लान या इसको audit प्रोग्राम भी बोल देते हैं, वो आप यहाँ पे क्रिएट करोगे और यहाँ पे आप हर एरिया का एनालिटिकल टेस्टिंग करके ऊपर ऊपर से देखोगे मोटा मोटा कि आपको हर एरिया में कितना रिस्क दिख रहा है through variance analysis, analytical review and ratio analysis from the top level कि भाई आपको हर एरिया में कितना रिस्क लग रहा है और हर एरिया का रिस्क, चाहे वो प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट हो, लायबिलिटीज हो, बोरोइंग्स हो, उसमें आप असेस करोगे कि भाई रिस्क कितना है हर लाइन आइटम का और उसके सामने हमको क्या audit प्रोसीजर्स करने हैं। अगर रिस्क ज्यादा है तो हम audit प्रोसीजर ज्यादा करेंगे, आपको ये बात पता है अब, और अगर रिस्क कम है तो हम audit प्रोसीजर उसके हिसाब से रिड्यूस कर सकते हैं। तो क्या आप यहाँ पे वर्क पेपर क्रिएट करोगे वो यहाँ पे लिखा हुआ है। This is still the planning stage, जहां पे आप प्लान कर रहे हो कि आपका audit प्रोग्राम हर एरिया के लिए क्या होने वाला है। इसके बाद आप एग्जीक्यूशन करोगे, चाहे वो एग्जीक्यूशन कंट्रोल टेस्टिंग की हो, चाहे वो सब्सटैंटिव टेस्टिंग की हो, हर एरिया में। लेकिन उससे पहले आप एक बार स्ट्रैटेजाइज कर रहे हो, audit प्लान बना रहे हो कि आपको हर एरिया में कितना कितना रिस्क लग रहा है और वहां पे आपको क्या क्या प्रोसीजर्स अप्लाई करना है, राइट। इसके बाद अगर आपको कहीं पे फ्रॉड रिस्क लगता है तो फ्रॉड रिस्क में आप और डिटेल्ड audit प्रोसीजर्स अप्लाई करोगे, ये भी आपका audit प्लान का पार्ट होने वाला है।
तो ये कुछ टर्म्स आपको याद रखनी है गाइस इंटरव्यूज के लिए, और मैंने पूरी प्लानिंग की आपके साथ ये डिस्कस करनी है, और साथ में मैंने आपको एनेक्सर्स भी दे दिया अगर आपको वर्क पेपर्स भी रेफर करना है। ठीक है सर। सर अगला सवाल बताओ, अगला सवाल sir, risk of material misstatement को हम कैसे एड्रेस करते हैं? तो सर इसका सिंपल सा जवाब है कि अगर व्हाट कुड गो रॉन्ग हमको आइडेंटिफाई हमने कर ली है, हर एरिया में व्हाट कैन गो रॉन्ग, हर प्रोसेस में क्या रिस्क हो सकता है ये हमने आइडेंटिफाई कर लिया, तो that is only the risk of material misstatement. और उस रिस्क के सामने हमको देखना है कि क्या कंट्रोल्स कंपनी ने डिजाइन कर रखे हैं, and if those controls are designed are they operating effectively और नॉट। और उसके बाद फिर हम अपनी सब्सटैंटिव टेस्टिंग करेंगे। तो फर्स्ट स्टेज पे जब हम रिस्क एनालाइज कर रहे हैं तो हमको खाली ये देखना है व्हाट कैन गो रॉन्ग, इसको प्यार से डब्ल्यू सी जी डब्ल्यू भी बोल देते हैं, what could go wrong in a particular process. हमको ये सोचना है कि क्या-क्या चीजें इसमें गलत हो सकती हैं, वो सारे मेरे रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट बन सकते हैं, और उन रिस्क को एड्रेस करने के लिए कंपनी ने क्या कंट्रोल लगा रखे हैं ये हमको देखना है। ठीक है, तो identify the potential what could go wrong for each area of financial statement, example revenue, purchases, fixed asset, to assess risk of material misstatement and plan audit procedures to address such wrongs. ठीक है, तो इसके लिए भी मैंने आपके साथ एक वर्क पेपर शेयर किया है कैसे आप इस चीज को डॉक्यूमेंट कर सकते हो इन एनेक्सर नंबर 7। ठीक है सर, इसके बाद आपका पॉपुलर सवाल आ जाता है, ये सारे आपको आते हैं, इससे मैं बहुत क्विकली यहाँ पे मैं फटाफट से डील कर रहा हूँ कि सर कंट्रोल टेस्टिंग आपको पता है कैसे होगी। सर नंबर 1, हम पहले प्रोसेस फ्लो समझेंगे, वॉक थ्रू लेंगे कि भाई कैसे ये प्रोसेस चल रही है, प्रोसेस फ्लो डायग्राम्स के थ्रू, और कंपनी में समझेंगे कि भाई आपकी रिस्क कंट्रोल मैट्रिक्स हमको दिखाओ और बताओ हमें कि आपका वॉक थ्रू कैसे है हर प्रोसेस का, कौन उसके कंट्रोल ओनर्स हैं और क्या कंट्रोल वहां पे डिजाइंड है। फिर आप रिस्क समझोगे कि हर प्रोसेस में क्या रिस्क है, उस रिस्क के सामने क्या कंट्रोल्स आपके बने हुए हैं, क्या वो कंट्रोल्स तरीके से डिजाइंड है या नहीं, तो डिजाइन टेस्टिंग आप वहां पे करोगे। और उसके बाद फिर क्या वो अगर डिजाइन कंट्रोल्स ठीक से ऑपरेट कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे, तो ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस टेस्टिंग आपकी लास्ट स्टेज पे आ जाएगी। और based on the design and operating effectiveness testing you will conclude कि भाई आपके कंट्रोल्स ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और कोई कंट्रोल डेफिशिएंसीज एग्जिस्ट तो नहीं करती, और उसके बेसिस पे आप डिसाइड करोगे अपना NTE of substantive testing also and also IFC reporting, internal financial control की जो रिपोर्टिंग है उस रिपोर्ट में कुछ क्वालिफिकेशन तो नहीं डालनी, कोई कंट्रोल डेफिशिएंसीज तो नहीं है, वो भी आप डिसाइड करोगे based on the control testing conducted like this. तो ये आपकी पूरी कंट्रोल टेस्टिंग की प्रोसेस हो गई जो आपके सामने रहेगी।
और इसके बाद सर अगला सवाल आपका है कि भाई आप सैम्पलिंग कैसे करोगे सर कंट्रोल्स की। सर मेरे को अगर कंट्रोल टेस्टिंग करनी है तो मैं उसकी सैम्पलिंग कैसे करूंगा? तो ये आपको गाइडेंस दे रखी है सर स्टैंडर्ड और Internal Audit 5 में, जिसमें बता रखा है कि आप सैम्पलिंग कर सकते हो based on the frequency of the control activity. यानी कि अगर कंट्रोल एक्टिविटी आपकी एनुअल है, जैसे कि preparation of financial statements, preparation of financial statement हो सकता है आपकी एनुअल एक्टिविटी हो, तो उसमें आप ऑब्वियसली एक ही कंट्रोल को चेक करोगे क्योंकि वो एक ही बार होता है, तो एक ही सैंपल आपको मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आपका एनुअल कंट्रोल है तो आपका एक ही सैंपल होगा। अगर आपका क्वार्टरली कंट्रोल है, यानी कि साल में 4 दफा होता है, तो उसमें आप 2 सैंपल ले सकते हो अगर रिस्क आपका लोअर है। और रिस्क अगर आपका हायर है ऑफ फेलियर, अगर आपकी रिस्क असेसमेंट ये कहती है कि साहब यहाँ पे तो मेरे को गड़बड़ लग रही है कि यहाँ पे रिस्क ज्यादा हो सकता है और मेरे को कंट्रोल मैट्रिक्स देख के ऐसा लग रहा है कि ये सिग्निफिकेंट एरिया है, रिस्क ऑफ फेलियर ज्यादा है, तो आप 2 कंट्रोल देखोगे। और अगर रिस्क ऑफ फेलियर लोअर है तो भी आप 2 ही सैंपल यहाँ पे चेक करोगे। इसके बाद सर अगर वो कंट्रोल की फ्रीक्वेंसी मंथली है तो in case of lower risk you will check 2 samples, in case of higher risk you will check 3 samples. अगर वो कंट्रोल की फ्रीक्वेंसी सर वीकली है तो in case of lower risk you will check 5 sample, in case of higher risk you will check 8 samples. अगर डेली है, डेली कोई कंट्रोल आपका लगता है, तो अगर आपकी फ्रीक्वेंसी, अगर आपका रिस्क लोअर है you will check 15 samples, और अगर आपका रिस्क हायर है you will check 25 sample. और अगेन अगर आपका रेकरिंग मैनुअल कंट्रोल है जो कि मैनुअली आपका कर होता है और multiple times on a daily basis आपका वो कंट्रोल चलता है, जैसे कि अप्रूवल हो सकता है किसी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन का, तो उसमें आपको 25 सैंपल्स लेने हैं in case of lower risk and 40 sample in case of higher risk. तो ये आपको एक गाइडेंस दे रखी है कि आप इतने इतने सैंपल्स ले सकते हो based on the frequency of control activity. तो ये भी आप interview में बता सकते हो कि कहीं पे भी आपको अगर कोई गाइडेंस दे रखी है बाय आईसीएआई, तो वो गाइडेंस कहाँ पे दे रखी है sir? Standard on Internal Audit में दे रखी है, जहां पे ये लिखा हुआ है कि आपको अगर कंट्रोल टेस्टिंग करनी है तो आप कंट्रोल टेस्टिंग के लिए इतने सैंपल्स ले सकते हो based on the frequency of control activity. तो आपसे कई बार interview में ये भी पूछा जाता है कि भाई कैसे आप सैंपल साइज डिटरमिन करोगे। तो this is one of the guidance which may be adopted by your audit firm. ठीक है सर, तो कंट्रोल टेस्टिंग की सारी बात हो गई कि कैसे कंट्रोल टेस्टिंग करी जाएगी, कैसे उसके सैंपल्स लिए जाएंगे। अब बात करते हैं सर सब्सटैंटिव टेस्टिंग की। सब्सटैंटिव टेस्टिंग क्या होती है आपको अच्छी तरह पता है सर। सब्सटैंटिव टेस्टिंग होती है सर दो पार्ट में, test of detail and substantive analytical procedure. इसके एग्जांपल हो सकते हैं sir variance analysis, ratio analysis, reasonableness testing. और टेस्ट ऑफ डिटेल्स के सर एग्जांपल हो सकते हैं vouching, verification of agreements, invoices, supporting documents on sample basis. ये हमको पता है सर बहुत ही अच्छी तरह।
देन सर इसके बाद आता है सर आपका एप्लीकेबिलिटी ऑफ इंड एएस, तो ये भी आप पढ़ सकते हो। आपको पता है कि भाई सारी लिस्टेड कंपनीज पे एप्लीकेबल है, अनलिस्टेड पे 250 करोड़ की टर्नओवर, 250 करोड़ की नेटवर्थ से ज्यादा वाली कंपनीज के ऊपर इंड एएस एप्लीकेबल है। और अगर इनके कोई सब्सिडरीज है, जॉइंट वेंचर्स है, एसोसिएट्स है, तो उन पे भी इंड एएस ऑटोमेटिकली एप्लीकेबल हो जाता है। देन सर आपका 5 step of revenue model Ind AS 115 का हमने क्लासेस में ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है, इसको आप देख सकते हो। देन आपकी ईसीएल की क्या प्रोविजनिंग रहती है, किस तरीके से रहती है, वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक्सप्लेन द ईसीएल प्रोविजनिंग। तो यहाँ पे आप ईसीएल मैट्रिक्स की बात कर सकते हो, बता सकते हो कि भाई बकेट बेसिस पे, बकेट सिस्टम पे आपकी ईसीएल की प्रोविजन होती है। आप बता सकते हो कि भाई आपकी ईसीएल की प्रोविजनिंग जो होती है वो इंड एएस 109 से गवर्न होती है, और वहां पे आपका दो अप्रोचेस हैं, सिंप्लीफाइड अप्रोच है जो कि मोस्टली आपकी फॉलो करी जाती है in the companies wherein the ageing brackets are created, buckets are created, और आपकी ईसीएल मैट्रिक्स के बेसिस पे आपका डेटा यहाँ पे करा जाता है create for the provisioning purpose. Then यहाँ पे आपकी इंड एएस 116 की मैंने अकाउंटिंग एंट्रीज लिख दी हैं ताकि ये रेडी रेफरेंस रहे कि कैसे आरओई और लीज लायबिलिटी क्रिएट होता है, कैसे अमोर्टाइजेशन होती है, इंटरेस्ट एक्सपेंस कैसे रिकग्नाइज होता है और पेमेंट कैसे होती है। This you can refer for your interview. Then sir जो भी लेटेस्ट चेंजेस आए हैं आपके शेड्यूल 3 में वो मैंने यहाँ पे सारे लिख दिए हैं, इनको आप रेफर कर सकते हो। कारो की एप्लीकेबिलिटी, कारो 2020 के सारे चेंजेस और कारो की एप्लीकेबिलिटी किन कंपनीज पे है वो भी यहाँ पे लिखी हुई है, और की चेंजेस जो कारो के आए हैं वो भी यहाँ पे लिखे हुए हैं कि कौन कौन से क्लॉजेज में चेंज आए हैं, चाहे वो इनटैंजिबल एसेट्स का है, चाहे वो रिवैल्यूएशन की रिपोर्टिंग है, चाहे बेनामी transaction, stock statements, loans and advances given, unrecorded income, then reporting of defaults वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, reporting of fraud, comment on internal audit, cash losses, resignation of auditor, material uncertainty with respect to payment of liability, CSR reporting. और अगर आपकी कारों की रिपोर्ट्स में, कारों की रिपोर्ट्स में अगर कोई एडवर्स कमेंट है बाय अदर ऑडिटर्स, अगर आपकी कारों की रिपोर्ट्स में सब्सिडरीज की, जॉइंट वेंचर्स की, एसोसिएट्स की, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे जितनी भी ग्रुप एंटिटीज आ रही हैं उनकी कारों की रिपोर्ट्स में अगर कोई एडवर्स रिमार्क है by any of the auditors, तो वो भी आपको अपनी कारों की रिपोर्ट में रिपोर्ट करना है। तो मैंने सारे आपके कारों के चेंजेस जो है वो भी यहाँ पे लिख दिए हैं ताकि आप इजीली इंटरव्यूज में रेफर कर पाओ। Then sir different methods of sampling ये भी आपसे पूछा जाता है, तो यहाँ पे आप बता सकते हो कि सर स्टैटिस्टिकल सैम्पलिंग मेथड हो सकते हैं जिनमें सिंपल रैंडम सैम्पलिंग आता है, सिस्टमैटिक रैंडम सैम्पलिंग आता है, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग आता है, वैल्यू वेटेड सिलेक्शन आता है।
ये सारे आप कोई भी सैम्पलिंग मेथड अडॉप्ट कर सकते हो फॉर सेलेक्टिंग द सैंपल। और इसके अलावा नॉन स्टैटिस्टिकल सैम्पलिंग मेथड्स भी होते हैं जिसमें आप हाफेजर्ड सैम्पलिंग आता है, आपका ब्लॉक सिलेक्शन आता है, या फिर ऑडिटर की जजमेंट के हिसाब से जजमेंट सिलेक्शन आता है। इनको आप आराम से पढ़ सकते हो और ये आप interview में बता सकते हो कि सर स्टैटिस्टिकल सैम्पलिंग मेथड भी हो सकते हैं, नॉन स्टैटिस्टिकल सैम्पलिंग मेथड भी हो सकते हैं। Based on the auditor judgement भी आप यहाँ पे सैंपल्स को ले सकते हो। तो जो भी आपकी फर्म की audit मेथोडोलॉजी होगी उसके बेसिस पे आप ये सैम्पलिंग करोगे। मोस्टली मोस्ट वाइडली यूज आपके जो होते हैं वो स्टैटिस्टिकल सैम्पलिंग मेथड होते हैं, जिसमें आपका सिंपल रैंडम सैम्पलिंग और सिस्टमैटिक रैंडम सैम्पलिंग सबसे ज्यादा आपका यूज होता है, राइट। इसके बाद sir how will you perform the substantive testing of respective areas like cash and bank, expenses, purchases, trade payables, revenue, debtors, fixed assets, inventory, borrowings, payroll. सारे एरियाज के audit प्रोसीजर मैंने आपके लिए यहाँ पे लिख के दे दिए हैं, जो आप अपने हाथ से एग्जीक्यूट ऑलरेडी कर चुके हो, फिर भी मैंने यहाँ पे दोबारा आपके लिए लिख के दे दिए। रेवेन्यू, डेटर्स, फिक्स्ड एसेट्स, आप इनको आराम से रेफर कर सकते हो। इन्वेंट्री, क्या क्या audit प्रोसीजर हम अप्लाई करेंगे, ये तो बहुत पूछा जाता है interviews में कि सर हमको audit प्रोसीजर स्पेसिफिकली बताओ कि भाई हम क्या अडॉप्ट करें for checking the respective area. तो चाहे बोरोइंग्स का हो, इन्वेंट्री का हो, पेरोल का हो, मैंने सारे आपके लिए यहाँ पे लिख के दे दिए, आप आराम से इनको रेफर करो और अपने interviews को क्रैक। देन इम्पेयरमेंट में क्या होता है सर, इम्पेयरमेंट की पूरी गाइडेंस मैंने यहाँ पे दे दी। मटीरियलिटी कैसे कैलकुलेट करी जाती है वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया है। परफॉर्मेंस मटीरियलिटी क्या होती है, क्लियरली ट्रिवियल थ्रेशोल्ड क्या होता है, यह आपको हमारे सेशन से पता है कि भाई मटीरियलिटी लेवल्स क्या होता है, प्रोसेस क्या होती है पूरी मटीरियलिटी निकालने की, और उसको फिर एंड में हम किस तरीके से यूज करते हैं फॉर डिसाइडिंग कि भाई मटीरियलिटी का लेवल क्या है और इफेक्ट ऑफ अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स क्या है, and do we require to report anything in the financial statements और नॉट. इसके बाद सर ओपिनियन आ जाती है आपकी, कौन कौन सी टाइप की ओपिनियन है, audit ओपिनियन कौन कौन सी होती है आपको पता है, कब कब ये ओपिनियन दी जाती है ये भी आपको पता है, ये भी मैंने यहाँ पे लिख दिया। की audit मैटर क्या होता है वो मैंने यहाँ पे बता दिया। Deferred tax asset, deferred tax liability क्या होता है वो मैंने यहाँ पे बता दिया, ये भी काफी पूछा जाता है interviews में। लिमिटेड रिव्यू और audit में क्या फर्क होता है सर, एलआर जो होता है वो सेबी के लिस्टिंग एग्रीमेंट के हिसाब से होता है, लिस्टेड कंपनीज को कंप्लाई करना होता है, हर क्वार्टरली उनकी अनऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की रिव्यू रिपोर्ट जाती है और ईयर एंड पे audit रिपोर्ट जाती है। तो उसमें क्या रहता है, कौन सा एसआरई आपको फॉलो करना होता है और रिव्यू के प्रोसीजर्स क्या रहते हैं, how it is in comparison to audit, less in scope, और उसमें आप मॉडरेट एश्योरेंस देते हो। ये सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है, आप आराम से इसको पढ़ सकते हो।
देन सर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि आपका डाइवर्जन और मिसयूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स आप कैसे डिटेक्ट कर सकते हो, उसके लिए मैंने कुछ पॉइंटर्स आपको दिए हैं कि आप मॉनिटर कर सकते हो एंड यूज ऑफ फंड्स, आप पर्सनल एक्सपेंसेस चार्ज तो नहीं करा हुए कंपनी में, ये चेक कर सकते हो, रीजनेबलनेस टेस्टिंग कर सकते हो जैसा आपने रेंट में करी थी। देन आप वेंडर फेवरेटिज्म देख सकते हो कि किसी वेंडर को किकबैक लेने के लिए फेवर तो नहीं करा गया है, जैसा आपने डाइवर्जन ऑफ फंड्स वाले सेशन में देखा। फिर फेक एम्प्लॉइज आप देख सकते हो कि कोई फेक एम्प्लॉइज तो नहीं है। फिजिकल सरप्राइज वेरिफिकेशन कर सकते हो, रिकवरेबिलिटी टेस्टिंग कर सकते हो, एडवर्स वेरिएंसेस और रेशियोज को एनालाइज कर सकते हो। These are few things which you can do to check the diversion और मिसयूटिलाइजेशन ऑफ फंड। ठीक है, देन मैंने कुछ एनपीए टेस्टिंग से रिलेटेड प्रोविजंस भी आपके लिए यहाँ पे लिख दिए हैं जो आप बैंक audit में करते हो in accordance with the RBI circular, इनको आप रेफर कर सकते हो। आपने बैंक audit का सेशन पूरा देखा हुआ है, आपको इजीली ये चीजें समझ आ जाएंगी। audit रिस्क क्या होता है सर? audit रिस्क यहाँ पे लिखा हुआ है। audit रिस्क क्या होता है सर? audit रिस्क यहाँ पे लिखा हुआ है, उसके कंपोनेंट्स क्या है, control risk, inherent risk, detection risk, उनकी रिलेशनशिप क्या है, ये सारी चीजें आपको पता है थ्योरेटिकली भी और अब प्रैक्टिकली भी। मैंने बस यहाँ पे लिख के दे दिया। कई बार स्टेप्स ऑफ एन audit पूछा जा सकता है, तो ये तो अब आपके खून में है कि सिक्स स्टेप्स ऑफ audit क्या है, हर क्लास में हमने इसको डिस्कस किया है, तो ये आप बता सकते हो। देन आप फ्रॉड्स की रिपोर्टिंग कैसे कैसे करोगे, ये भी काफी पूछा जाता है कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्ट करना होता है, आपको एडीटी फॉर्म में रिपोर्ट करना होता है और आपको कारों में भी क्लॉज 11 में रिपोर्ट करना होता है। ये तीन चार चीजें आप बता सकते हो in the interview. Then finally guys, आपकी अगर बैलेंस कंफर्मेशन नहीं आती हैं तो आपको क्या ऑल्टरनेट प्रोसीजर्स अडॉप्ट करने होते हैं, वो यहाँ पे मैंने आपको लिख के दिया कि आप सब्सिक्वेंट रियलाइजेशन और पेमेंट्स चेक कर सकते हो, एजिंग शेड्यूल चेक कर सकते हो, पास्ट डिफॉल्ट हिस्ट्री चेक कर सकते हो, supporting documents like agreements, purchase orders, sales orders, invoices, party wise schedules, ये सारी चीजें आप चेक कर सकते हो in case direct balance confirmation are not received. तो ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है कि सर ऑल्टरनेट प्रोसीजर्स बताओ हमको क्या अडॉप्ट करे जाएंगे। आपका लास्ट क्वेश्चन कि भाई conclusion stage of an audit में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके बनते हैं, तो number one being significant audit observations आप सारी कंपाइल करोगे, क्लोजर डॉक्यूमेंट बनाओगे कि साहब ये हमारी audit ऑब्जर्वेशंस थी, ये हमारी मटीरियल ऑब्जर्वेशंस थी, ये हमारी इमटीरियल ऑब्जर्वेशंस थी, टोटल मटीरियल ऑब्जर्वेशंस का टोटल करेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स का टोटल कितना हो रहा है और वो हमारे मटीरियलिटी लेवल को ब्रीच करता है या नहीं करता, वो आप क्रिएट करते हो in the summary of uncorrected misstatements and its impact. यहां से आप असेस करते हो कि भाई मेरी मटीरियल मिसस्टेटमेंट्स कितनी है, कितना उसका इंपैक्ट है मेरे मटीरियलिटी को, क्या वो ब्रीच करता है या नहीं करता। तो ये आप audit ऑब्जर्वेशंस बनाओगे।
अपना क्लोजर डॉक्यूमेंट बनाओगे, समरी ऑफ अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स बनाओगे। वेरी इंपॉर्टेंट आपका मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन लेटर, जिसको रिटन रिप्रेजेंटेशन भी बोलते हैं, ये आप क्रिएट करोगे, जिसमें आपके सारे एरियाज का रिटन रिप्रेजेंटेशन आप मैनेजमेंट से लोगे कि everything is the responsibility of management, whether to create the account, whether to apply safeguard for assets, हर चीज पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनेजमेंट की है, उसके बाद ऑडिटर की जिम्मेदारी खाली उसको सैंपल बेसिस पे चेक करने की है। तो इसका मैंने आपको एनेक्सर 8 में एक सैंपल भी दिया है where you can refer the MRL. इसके बाद सर वेरी इंपॉर्टेंट जो आप पढ़ते हो स्टैंडर्ड्स में, दोज चार्ज विद गवर्नेंस को you need to communicate your significant finding, तो वो आप प्रैक्टिकली करते हो through a letter to the audit committee. Letter to the audit committee, ये आप लेटर क्रिएट करोगे, एनेक्सर मैंने आपको दिया है कि कैसा आप लेटर बना सकते हो, और इसमें आपकी सिग्निफिकेंट ऑब्जर्वेशन जो आपको audit कमेटी में अप्राइज करनी है ये आप बताओगे और अपने कंप्लायंस करोगे अपने ऑडिटिंग स्टैंडर्ड की, wherein you need to communicate the significant findings to those charged with governance. और अगर audit कमेटी नहीं है तो आप बोर्ड को बताओगे और बोर्ड को अपना एक लेटर दोगे for the audit findings. Then obviously आप audit रिपोर्ट क्रिएट करोगे सर, audit रिपोर्ट आप बनाओगे और वो आप सबमिट करोगे। Then sir आप एंड में एक वेरिएंस और रेशियो एनालिसिस भी करते हो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल पे, जैसे हमने लास्ट के सेशंस में देखी थी, और वहां पे आप रीजंस डॉक्यूमेंट करते हो जहां पे भी सिग्निफिकेंट वेरिएंसेस होते हैं। और फाइनली सर आप क्या करते हो, कुछ चेकलिस्ट क्रिएट करते हो टू इंश्योर कि आपने सारे इंडेस को चेक कर लिया, सारे एसएस को कंप्लाई कर लिया, शेड्यूल 3 की पूरी कंप्लायंस देख ली, कारों की पूरी कंप्लायंस देख ली। तो ऐसी आपकी चेकलिस्ट होती हैं audit फॉर्म में वेयर इन यू इंश्योर कि भाई आपने सारे एसए, सारे इंडेस, सारे शेड्यूल 3 की रिक्वायरमेंट और सारे कारों के क्लॉजेस को चेक कर लिया है और उसके तरीके से डॉक्यूमेंटेशन कर लिया है। So these are some of the documents which you create at the conclusion stage of an audit. और इसके मैंने आपके साथ सैंपल्स भी सारे शेयर कर लिए हैं। सर दिखा दो एक बार क्या एनेक्सर आपने शेयर करे हैं। तो सर ये है आपका, मैंने आपके लिए बनाई है ये interview हैंडबुक, जिसमें मैंने आपके लिए सारे एनेक्सर्स भी साथ में अटैच कर दिए हैं। खुल जाओ भी, खुल जाओ एनेक्सर्स खुल जाओ। हाँ जी, तो आपका एंगेजमेंट एक्सेप्टेंस या कंटिन्यूएशन डिसीजन चेकलिस्ट आ गई, और ये आपके 30 पेजेस के, 29 पेजेस के आपके एनेक्सर्स हैं, इनको आप रेफर कर सकते हो। चाहे ये इंडिपेंडेंस कंफर्मेशन हो गई, चाहे कॉन्फिडेंशियलिटी अंडरटेकिंग्स हो गई, और ये आईसीएआई ने ही अपनी वेबसाइट पे पब्लिश करी थी, मैंने वहीं से एक्सट्रैक्ट करे हैं जो भी मेरे को रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स लगे आप सबके लिए। These all are sample documents, ऐसा नहीं कि यही फॉर्मेट रहेगा, but these can be adopted for your documentation purpose. तो यहाँ पे मैंने सारे आपके डाल दिए हैं, team mobilisation and budgeting, तो जितने भी मैंने वहां पे आपके एनेक्सर रेफर करे थे वो सारे यहाँ पे हैं, आप आराम से इनको रेफर कर सकते हो, चाहे वो एमआरएल हो, चाहे मटीरियलिटी हो, सिग्निफिकेंट audit फाइंडिंग हो, लेटर टू audit कमेटी हो, ये सारे मैंने आपके यहाँ पे एनेक्सर्स डाल दिए हैं, राइट। तो आई होप गाइस कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा कि कैसे हमने इन डेज के फाइनेंशियल सबसे पहले क्रिएट करे हैं एक्सेल में। बहुत टाइम से रिक्वायरमेंट आ रही थी कि सर हमको ये देखना है कि भाई कैसे बड़ी कंपनीज अपने फाइनेंशियल्स बनाती हैं। So this is how the top companies create their financials. Then इसके बाद मैंने आपके साथ सारे interview क्वेश्चन जो आपके मोस्टली पूछे जाते हैं, ऑल टॉप interview क्वेश्चन वो आपके लिए कंपाइल भी कर दिए हैं, आपको हैंडबुक में भी दे दिए हैं और एक एक करके आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। सारी चीजें आप प्रैक्टिकली मेरे साथ कर चुके हो कोर्स में, लेकिन फिर भी हम बाद में भूल ना जाएं और इजीली रिवाइज कर पाएं, इसलिए मैंने आपका रिवीजन मैनुअल तो शेयर करी ही हुई है, साथ में मैंने आपके लिए interview हैंडबुक भी बना दी wherein all the questions are there which you can refer just before your interview, right. तो ये थी सर हमारे पूरे सेशन की कहानी। जो भी चीजें हो मेरे को जरूर से बताओ डिस्कशन फोरम पे, LinkedIn पे, कोई भी चीज हो मैं जरूर से उसको इनकॉर्पोरेट करूंगा इस कोर्स में। ऑलरेडी मैं तीन चार सेशन एडिशनल डाल चुका हूँ, जो भी चेंजेस आते हैं वो सारे इनकॉर्पोरेट करता जाता हूँ। और भी कोई आपकी रिक्वायरमेंट हो और भी कोई आप कहो कि सर चीज ये भी कवर करो, मैं वो भी कवर करूंगा, मुझे जरूर से बताओ। एंड एनीथिंग एंड एवरीथिंग, सारी चीजें इस कोर्स में कॉम्प्रिहेंसिवली कवर होंगी। And I wish you all the very best professional career. मुझे जरूर से फीडबैक भी दो कि आपको ये क्लासेस कैसी लगी। Right guys, thank you so much for watching this session. I will see you in one of the live sessions now. Thank you so much and let me know your feedback.